तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी? मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप एंड स्वागत करता हूं Pradeep Giri 11th 12th academy पे। तो गाइस मैं बताना चाहूंगा कि डिस्क्रिप्शन में आगे के सभी चैप्टर का लिंक मैंने दिया हुआ है, आप उसको करके आराम से पढ़ सकते हो, आगे की चीज़ें कंप्लीट कर सकते हो। एंड गाइस साथ में मेरी प्लानिंग आज मैंने ये आज से ये बनाई है कि एक एक या दो दिन के गैप पे मैं आप सभी को बाकी चैप्टर के जो एक्सरसाइज का सॉल्यूशन है वो भी देना स्टार्ट करूं, जिससे मेरे साथ ही आपकी वो चीज़ें भी कंप्लीट। अगर आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में यस जरूर लिखना। तो चलो स्टार्ट करते हैं mechanical property of fluids guys. और नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना एंड प्यार और सपोर्ट बनाए रखना गाइस। क्या होता है फिर पता, मोटिवेशन आता है काम करने का। सबसे पहली बात फ्लूइड। फ्लूइड क्या होता है? कोई भी ऐसा सब्सटेंस जो फ्लो हो सकता है उसको हम क्या बोलते हैं? फ्लूइड बोलते हैं। अब इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड मतलब क्या होता है? अगर फ्लूइड के ऊपर हम प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं और उसकी डेंसिटी चेंज नहीं हो रही है तो उसको बोलते हैं इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड। अब प्रॉपर्टी ऑफ फ्लूइड्स की बात कर ले तो भाई अपने मतलब कि क्या लिखा, डज नॉट अपोज डिफॉर्मेशन, अपने आप को चेंज हो, होने से रोकता नहीं है। और दूसरे अंदर दूसरा आपको सभी को पता है इसकी प्रॉपर्टी, फ्लूइड्स की प्रॉपर्टी क्या होता है? फ्लो होना। किसी भी कंटेनर में अगर मैं इसको डालूं तो कंटेनर की तरह शेप में ये अपने आप कन्वर्ट हो जाता है, तो ये भी एक इसकी प्रॉपर्टी है। इसके बाद गाइस टाइप्स ऑफ फोर्सेस की बात करें तो पहला जो हमारा फोर्स है वो है हमारा cohesive force, the force of attraction between molecules of same substance. मतलब जो सेम सेम सब्सटेंस है उनके बीच में लगने वाले फोर्सेस को हम कोहेसिव फोर्स बोलते हैं। एग्जांपल वाटर, वाटर के अंदर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है और सब वाटर के ही मॉलिक्यूल्स है, तो एक वाटर का एक मॉलिक्यूल्स एंड वाटर का एक दूसरा मॉलिक्यूल्स, इनके बीच में जो फोर्स लग रहा है सेम सब वाटर ही है ना, तो वाटर के सेम जो मॉलिक्यूल्स है उनके बीच में लगने वाले फोर्सेस को हम क्या बोलेंगे? कोहेसिव फोर्स। और एडिसिव फोर्स की अगर मैं बात करूं तो force of attraction between molecules of different substance. जैसे एग्जांपल गाइस अगर मैं आपको बताना चाहूंगा कि मान लो एयर है और ये वाटर है और ये एयर है। अब एयर का और वाटर का मॉलिक्यूल दोनों का अलग अलग मॉलिक्यूल्स है, तो दोनों मॉलिक्यूल्स के बीच में जो डिफरेंट सब्सटेंस के जो दोनों मॉलिक्यूल्स है उनके बीच में लगने वाले फोर्सेस को हम एडिसिव फोर्स बोलते हैं। कौन सा फोर्स? Adhesive force. अब guys range of molecular attraction, मैंने अभी आपको बताया था कि मॉलिक्यूल्स अपने सामने वाले मॉलिक्यूल्स पे क्या लगाता है? फोर्स लगाता है। तो गाइस मैक्सिमम कितने डिस्टेंस तक वो फोर्स लगा रहा है और एक मॉलिक्यूल्स का, ये मान लो एक ऐसा मॉलिक्यूल्स है, ये ऐसा मॉलिक्यूल्स है, ये कहां तक इसका फोर्स इफेक्टिव है, कितना रेंज है इसका, इसी को हम बोलते हैं रेंज ऑफ मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन। अब गाइस स्पीयर की बात करें तो जैसे मॉलिक्यूल्स ये है, ये यहाँ भी इतने दूर तक फोर्स लगा सकता है, यहाँ भी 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 लगा सकता है। तो हम इमेजिनरी एक स्पीयर बना देते हैं और इसी को बोलते हैं हम sphere of influence. Sphere, imaginary sphere taking molecules as a centre, molecules को कहाँ लिया? बीच में लिया। Range of molecular attraction as a radius, और जहां तक इसका रेंज है उसको हम क्या लेते हैं? रेडियस लेते हैं। देखा ना, ये मॉलिक्यूल्स कहां तक, कहां तक फोर्स लगा सकता है, कहां तक उसका फोर्स इफेक्टिव है, तो उसको हमने क्या ले लिया, इस रेंज को हमने क्या ले लिया, रेडियस ले लिया। और फिर इसके बाद हमने एक इमेजिनरी ऐसा सर्कल ड्रॉ कर दिया, एक स्पीयर ड्रॉ कर दिया, और इसी को बोलते हैं स्पीयर ऑफ इन्फ्लुएंस। ओके, अब गाइस एक पहले ये हम कल देखेंगे, आज देखें, चलो इसको हम कल देखेंगे क्योंकि ये नहीं आज ही चलो बता देता हूँ, कोई बात नहीं। अब गाइस एक मिनट इसको बड़ा करना पड़ेगा, एक्चुअली बड़ा नहीं है इसलिए दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, हाँ दिख रहा है, ओके। अब गाइस यहाँ मॉलिक्यूलर थ्योरी, मॉलिक्यूलर थ्योरी बहुत सिंपल है और बहुत आसान है। गाइस मान लो एक कंटेनर है, इस कंटेनर के अंदर हमने क्या लिया है, वाटर लिया हुआ है, लिक्विड लिया हुआ है, और ये जो लिक्विड है और बाहर क्या एयर है। अब इस लिक्विड के अंदर मैंने क्या किया, एक मॉलिक्यूल्स लिया और ये आपको दिखाई दे रहा है रेंज, रेंज दिखाई दे रहा है, और ये एक स्पीयर हमने ड्रॉ कर दिया, जहां तक उसका रेंज है उसका स्पीयर बना दिया, ये हमारा ए है। फिर इसके बाद हमने क्या किया कि एक और हमने मतलब एक एकदम मतलब ये जो लेयर दिखाई दे रहा है, ये वाला लेयर सरफेस, लिक्विड का सरफेस, यहाँ भी हमने मॉलिक्यूल्स एक लिया और उस मॉलिक्यूल्स का जो रेंज है वो यहाँ, यहाँ तक इतना है, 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 यहाँ तक इतना है। और एक हमने मॉलिक्यूल जस्ट नीचे लिया, सरफेस से जस्ट नीचे लिया, नीचे लिया, तो इसका रेंज यहाँ इतना दिखाई दे रहा है, यहाँ इतना दिखाई दे रहा है, यहाँ इतना, यहाँ इतना, यहाँ इतना, यहाँ इतना, यहाँ इतना और यहाँ इतना, ऐसा। ओके, अब गाइस क्वेश्चन ये है कि सरफेस पे टेंशन सबसे ज्यादा क्यों रहता है, सरफेस पे टेंशन क्यों रहता है? तो क्लियरली मैं बताना चाहूंगा कि सिंपल सी बात है, ये मॉलिक्यूल्स कहाँ है, लिक्विड के अंदर है, तो दोनों तरफ से ये देखो, इधर से और इधर से, इधर से और इधर से, हर जगह से सेम फोर्सेस लग रहे हैं, मतलब कोहेसिव फोर्स लग रहा है बट इक्वल एंड अपोजिट लग रहा है, जिसके कारण यहाँ रिजल्टेंट फोर्स इस मॉलिक्यूल्स पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ भी लगने वाला कोहेसिव फोर्स है, इधर भी लगने वाला कोहेसिव फोर्स है, मतलब इस मॉलिक्यूल्स पे हर जगह से cohesive force equal and opposite direction में लग रहा है। अगर मान लो प्लस फाइव माइनस फाइव तो रिजल्ट क्या होता है, जीरो होता है ना, इसीलिए इस पर रिजल्टेंट फोर्स क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब गाइस हम बात करेंगे बी वाले पार्ट की। अब बी वाला पार्ट देखने में तो ऐसा लगता है, नहीं देख के ही समझ में आ जाता है कि कौन से साइड ज्यादा फोर्स होगा। आप सभी को पता है, देखो लिक्विड के अंदर, लिक्विड ये जो मॉलिक्यूल्स है इसका फोर्स, इसका रेंज लिक्विड के अंदर ज्यादा दिखाई दे रहा है, और ये जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये एडेसिव फोर्स का पार्ट है, क्योंकि इसके अंदर देखो लिक्विड का लेयर और लिक्विड के लेयर के साथ एयर का भी लेयर है, तो वहां जो फोर्स लग रहा है वो एडेसिव फोर्स है। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं तो कई फोर्स का रिजल्टेंट कहाँ होगा, ज्यादा फोर्स कौन से डायरेक्शन में होगा, तो आप सिंपल सी बात है मुझे बोलोगे कि सर देखो ना सर, इधर जो है इधर एडिसिव फोर्स कम है और यहाँ कोहेसिव फोर्स ज्यादा है, तो सिंपल सी बात है जो ज्यादा होता है रिजल्ट उसकी तरफ होता है, इसलिए यहाँ के सभी मॉलिक्यूल्स कहाँ जाना चाहेंगे, नीचे जाना चाहेंगे, क्योंकि एडिसिव फोर्स के कंपैरिजन में कोहेसिव फोर्स क्या है, ज्यादा है। अब बोलोगे सर यहाँ तो गड़बड़ है, यहाँ तो आधा एडिसिव फोर्स है और आधा कोहेसिव फोर्स है, यहाँ क्या होगा, यहाँ क्यों सरफेस पे टेंशन रहता है? देखो हर लोग अपने घर में ही जाना चाहते हैं, नीचे ही जाना चाहते हैं, और यहाँ नीचे क्यों जा रहे हैं? सिंपल सी बात, सरफेस पे टेंशन क्यों है? इसका सबसे प्यारा एग्जाम्पल ये है गाइस, मैंने बताया, जैसे अगर हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, नीचे की तरफ लगने वाला फोर्स टेन है, ये जो फोर्स है फाइव है, ओके टेन में से फाइव तो फाइव, बट कहाँ नीचे? तो नीचे डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। कहाँ? तो रिजल्टेंट कोहेसिव फोर्स का है डाउनवर्ड डायरेक्शन में। अब यहाँ भी अगर आप मुझे बोलोगे, देखो ये आधा एडिसिव फोर्स, ये आधा कोहेसिव फोर्स, अब बोलोगे सर यहाँ तो इक्वल है, यहाँ तो कहानी खत्म हो जाएगी, यहाँ भी जीरो हो जाएगा। नहीं भाई, एक बात याद रखो कि एयर है, एयर की डेंसिटी वाटर के कंपैरिजन में, लिक्विड के कंपैरिजन में अगर वाटर में कंसीडर कर लो तो एयर की जो डेंसिटी है वाटर के कंपैरिजन में क्या होती है, कम होती है। इसीलिए कम होने के कारण डेंसिटी किसकी ज्यादा होगी, वाटर की डेंसिटी ज्यादा होगी, इसीलिए कोहेसिव फोर्स कहाँ होगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में ज्यादा होगा। इसलिए यहाँ के मॉलिक्यूल्स भी कहाँ जाना चाहेंगे, नीचे, क्योंकि उनका रिजल्टेंट फोर्स कहाँ है, नीचे की तरफ ज्यादा है। ऊपर दोनों इक्वल इक्वल पार्ट में दिखाई दे रहा है, but guys density of air is less as compare to density of water, इसीलिए इसका फोर्स भी कहाँ है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। इसलिए सरफेस पे क्या होता है, surfacetension, क्योंकि सब कहाँ जाना चाहते हैं, नीचे ही जाना चाहते हैं, और इसके कारण वहां एक स्ट्रेच मेम्ब्रेन्स के कारण एक स्ट्रेच क्रिएट हो जाता है और टेंशन क्रिएट हो जाता है, और सब मॉलिक्यूल्स कहाँ जाना चाहते हैं, नीचे। और यही हमारा मॉलिक्यूलर थ्योरी, एकदम एकदम इसको एकदम सिंपल तरीके से मैंने लिख के दिया है। देखो ये देखो, एक मिनट, इसको मैं पहले जैसा बना देते हैं। आजा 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 आजा, हाँ ये देखो, as a molecules A is well inside the liquid, ये पहले वाले मॉलिक्यूल्स की बात चल रही है, ए वाला, acted by equal cohesive force, सब जगह से कोहेसिव फोर्स सेम है, and thus net force is zero. मैंने बताया ना प्लस पाई माइनस पाई कितना हो जाएगा, जीरो। देन इसके बाद बी वाले बात पार्ट की बात करें तो लार्ज पार्ट, ये वाला, ये वाला, ये दूसरा वाला, large, large part is inside and smaller part is outside surface. The adhesive force due to air molecules is weak compared to strong downward cohesive force. देखो यहाँ दिखाई दे रहा है, यहाँ तो सिंपल से दिखाई दे रहा है कि एडिसिव फोर्स वीक है कंपेयर टू कोहेसिव फोर्स। अब इसके बाद, अ, सी वाले सेक्शन, ऊपर वाले सेक्शन की बात करूं, half of the sphere of influence is in air and half is in liquid, आधा एयर में है और आधा लिक्विड में है। As a density of air is less than the liquid, density of air liquid के कंपैरिजन में क्या होता है, कम होता है, और इसीलिए, इसीलिए वहां पूरा फोर्स, रिजल्टेंट फोर्स कहाँ रहता है, वहां भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में रहता है। तो मेरे ख्याल से मॉलिक्यूलर थ्योरी आपको समझ में आ गई होगी, और बाकी चीजें हम कल देखेंगे। और मैंने बोला कि मेरा प्लान एक नया चीज स्टार्ट करने का है, अगर आप लोग की मांग होगी तो वो चीज हम लोग स्टार्ट कर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच गाइस, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।